दोस्तों लावा ने अपना एक और लेटेस्ट बजट phone लॉन्च कर दिया इंडिया के अंदर, Lava Blaze two five G. और दोस्तों ये एक फाइव जी स्मार्टफोन है जो कि एक बजट phone है, बहुत ही कम प्राइस में आपको मिलने वाला है। तो इस वीडियो में मैं इसकी Unboxing करके आपको दिखाऊंगा दोस्तों ये आपके लिए कैसा रहेगा कैसा नहीं, इसके अंदर आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं और आपके लिए जो है दोस्तों ये phone कैसा है। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस पहुंचती रहें। ब्लैक कलर में कुछ इस तरीके से बॉक्स मिल जाता है दोस्तों, काफ़ी प्रीमियम लगता है। प्राउडली इंडियन यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है। पीछे की तरफ ये सारी भर भर के स्पेसिफिकेशंस आपको दी गई हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं। बाकी मैं आपको भी बताऊंगा इनके अंदर क्या क्या आपको मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इसका जो प्राइस है ना वो सबसे इंटरेस्टिंग है, सिर्फ दस हज़ार का आपको ये मिलता है चार जी बी वाला वेरिएंट, और जो है दोस्तों ग्यारह हज़ार में आपको छः जी बी रैम वाला वेरिएंट मिल जाएगा। फ्री होम सर्विस मिलती है, मतलब phone ख़राब हो जाए तो घर पे ही ठीक हो जाएगा आके, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। प्राइस बॉक्स पे देख सकते हैं काफ़ी कम है, साढ़े बारह हज़ार का तो बॉक्स पे ही प्राइस है, बाकी दस हज़ार का आपको ये मिल जाएगा और ग्यारह हज़ार का आपको मिल जाएगा हायर वेरिएंट। अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको जो ये कवर दिया गया है बॉक्स के अंदर, ट्रांसपेरेंट काफ़ी अच्छी क्वालिटी में। इसके बाद जो है दोस्तों आपको यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं, कुछ इस तरीके से वारंटी कार्ड है। तो दोस्तों ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, घर पे बैठे बैठे phone ठीक हो जाएगा। इसके बाद phone मिल जाता है रैपर के अंदर जो हमारे पास है ब्लैक टाइप के कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। टाइप सी केबल दी गई है जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, तो केबल की क्वालिटी जेन्युइनली आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक दोस्तों एटीन what का चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट मिलता है अट्ठारह वॉट का। तो कुछ इस तरीके से आपको चार्जर दिया गया है जिसकी बिल्ड क्वालिटी ठीक है, काफ़ी सही मिल जाती है। बाकी दोस्तों प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं दस हज़ार में काफ़ी सही मिल जाते हैं। कवर भी है, टाइप सी केबल भी है, अट्ठारह वॉट का चार्जर भी है। तो इस चीज़ में तो Lava Blaze two five G काफ़ी अच्छा है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो कैसा मिलता है और एक्चुअली देखने में phone है कैसा। तो अनरैप कर लेते हैं, मैं जल्दी से आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों डिज़ाइन जो है इसके अंदर आपको मिलता है, सबसे बड़ी चीज़ ग्लास डिज़ाइन है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको बहुत ही यूनिक देखने को मिलती है, क्योंकि आजकल जो है दस हज़ार के बजट में किसी भी phone के अंदर आपको ग्लास डिज़ाइन देखने को नहीं मिलता, तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। इक्का दुक्का phone एक आध होगा दोस्तों जिसमें ग्लास डिज़ाइन हो, तो वो चीज़ काफ़ी अच्छी इसके अंदर आपको प्रीमियम मिल जाती है। तो ग्लास डिज़ाइन है दोस्तों इसके अंदर आपको ब्लैक कलर में कुछ इस तरीके से मिलता है। कैमरे की प्लेसमेंट भी काफ़ी चेंज हो चुकी है दोस्तों, दो कैमरे जो है आजू बाजू में मतलब आमने सामने दिए गए हैं और ऊपर नीचे जो है ऊपर की तरफ फ्लैश लाइट है, नीचे की तरफ जो है दोस्तों आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों आप इसका देख सकते हैं। मिरर टाइप का जो है बिल्कुल ब्लैक लुक मिलता है आपको, कुछ इस तरीके से बिल्कुल शीशे की तरीके से बैक पैनल दिया गया है। नीचे की तरफ आपको लावा जो है फाइव जी की ब्रांडिंग मिल जाती है। सबसे बड़ी खूबी इसकी ये भी है दोस्तों, एक फाइव जी phone आपको मिल जाता है, वो भी काफ़ी कम बजट में, सिर्फ दस हज़ार में, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। बाकी लाइट की रिफ्लेक्शन क्या ही बैक पैनल पर बढ़िया लग रही है और कैमरे का मॉड्यूल भी पहले के कंपैरिजन में लावा में जैसे देखने को मिलता था उससे काफ़ी इंप्रूव है। तो देखने में जो है दोस्तों काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मुझे तो पर्सनली इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा दोस्तों, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है और इन हैंड फील भी इसकी काफ़ी अच्छी लग रही है। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो लुक वाइज तो डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है पहले से और काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। अब इसके अंदर आपको डिस्प्ले कैसे मिलती है वो मैं आपको करीब से दिखाता हूँ दोस्तों। इसके अंदर आपको क्वालिटी कैसे मिलती है, तो सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस के आसपास जो इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिल जाती है, साढ़े छः इंच से और थोड़ी सी ज़्यादा।
और इसके अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है दोस्तों रेट के हिसाब से आपको सही मिल जाती है। यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको काफ़ी क्लीन मिलता है, एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस बिल्कुल भी नहीं दी गई, तो चलाने में काफ़ी आपको जो है क्लीन you आई मिल जाता है, तो एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। बाकी इसके अंदर आपको I P S H D plus display तो मिलती है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको रिफ्रेश रेट दिया गया है नाइन्टी हर्ट्ज़, तो स्मूथनेस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, एक्सपीरियंस आपको काफ़ी स्मूथ मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पे आप इसको सेट कर सकते हैं, सिक्सटी हर्ट्ज़ पे आपको यूज़ करना है या फिर ऑटोमेटिक चाहिए या नाइन्टी हर्ट्ज़ पे, तो स्मूथनेस काफ़ी सही है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। तो डिज़ाइन इसके अंदर आपको मिलता है दोस्तों पंच होल कैमरे वाला, एजिस बेजल्स नॉर्मल टाइप के आपको दिए गए हैं। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो कलर्स मिलते हैं डिस्प्ले के वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो भी काफ़ी अच्छी है, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, कलर्स वगैरह आपको काफ़ी जो है बढ़िया मिल जाते हैं, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर full H D plus display होती तो थोड़ा और बेटर हो जाता। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं उनको लेकर आपको बिल्कुल भी शिकायत नहीं होगी, कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे हैं, ब्राइटनेस भी काफ़ी सही है और पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिल जाता है, तो ये चीज़ भी काफ़ी सही है। नॉच वाले डिज़ाइन नहीं है तो वो चीज़ आपको आउटडेटेड देखने को नहीं मिलती, काफ़ी सही आपको मिल जाती है प्राइस को देखते हुए। चिन्ह वगैरह आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको जो इसका पैटर्न देखने को मिलता है। बाकी इसके अंदर आपको जो है हल्की सी कर्व डिस्प्ले दी गई है साइडों से, तो कुछ इस तरीके से आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन इसमें देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इस एंगल से भी मैं आपको इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ, बिल्कुल शीशा है बैक पैनल एकदम, और जो है इस पर फिंगरप्रिंट्स वगैरह आ सकते हैं, तो आप कवर के साथ यूज़ करेंगे तो आपको जो है बहुत ही लॉन्ग टर्म बेसिस पे बढ़िया चल जाएगा बिना स्क्रैचेस के, क्योंकि क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। डेडिकेटेड सिम की ट्रे दी गई है दोस्तों, दो सिम कार्ड लगा सकते हैं आप, मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं, तीनों चीज़ें एक साथ लग जाएंगे। फाइव जी phone के अंदर आजकल ये चीज़ बहुत ही कम देखने को मिलती है, डेडिकेटेड सिम की स्लॉट नहीं मिलता। नीचे की तरफ हेडफोन जैक भी है, टाइप सी पोर्ट भी है, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है। साइड में पावर के बटन के अंदर वॉल्यूम के बटन्स भी राइट साइड पर ही हैं। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। अब बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर, देखिए दस हज़ार में इसमें आपको मिलती है चार जी बी रैम, चौंसठ G B storage, four G B sixty four G B दस हज़ार में आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप इसको ग्यारह हज़ार का खरीदते हैं तो आपको six G B RAM one twenty eight G B storage मिल जाएगी, छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज आपको मिल जाएगी दोस्तों ग्यारह हज़ार में। इसके अलावा दोस्तों फ्री स्टोरेज कुछ इस तरीके से आपको मिल जाती है, सत्रह जी बी जो है पहले से ही यूज्ड है, तो एक सौ ग्यारह जी बी के आसपास इसके अंदर आपको फ्री मिल जाएगी अगर आप छः एक सौ अट्ठाईस खरीदते हैं ग्यारह हज़ार में। और इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन मिलता है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो लेटेस्ट वर्जन थर्टीन दिया गया है इसके अंदर, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पे आप तेरह बजा सकते हैं कुछ इस तरीके से। डिस्प्ले की जो क्वालिटी है ना वो अलग ही चमक रही है इसकी, काफ़ी जो है बढ़िया, मतलब वाइब्रेंट टाइप के कलर्स आपको देखने को मिलते हैं, तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। डिस्प्ले के कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा दोस्तों इसको रीस्टार्ट करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है नॉर्मल यूज़ के अंदर कैसी मिलती है, कुछ ऐप्स ओपन करने में आपको कैसा जो है परफॉर्मेंस टाइप की देखने को मिलती है, लैग हो रहा है या फिर नहीं। वैसे इसके अंदर आपको प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो प्रोसेसर काफ़ी बढ़िया दिया गया है मीडियाटेक का Dimensity six zero two zero. तो दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसके अंदर प्रोसेसर काफ़ी अच्छा दिया गया है जो आपको जो है तेरह चौदह हज़ार के फ़ोन्स में देखने को मिलता है। कुछ कुछ फ़ोन्स में तो पंद्रह सोलह हज़ार में भी है, तो वही प्रोसेसर आपको इसके अंदर दस हज़ार में दिया गया है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। Lava Blaze two five G के अंदर प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, और रीस्टार्ट टेस्ट में भी आप देख सकते हैं कुछ ज़्यादा टाइम इसने नहीं लिया, काफ़ी जल्दी रीस्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। बैटरी के बारे में बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा और मतलब लैग टाइप का बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है, हैंग टाइप का, तो वैसी सी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है इस phone के अंदर। तो परफॉर्मेंस के हिसाब से तो काफ़ी बढ़िया रेट को देखते हुए। बैक साइड पर मेन कैमरा दोस्तों इसके अंदर आपको फिफ्टी एम पी का मिलता है और फोटोज़ की जो क्वालिटी है वो भी मुझे काफ़ी सही लगी। कलर्स वगैरह फोटोज़ के काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं। पोर्ट्रेट मोड में भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। तो कैमरा जो है दोस्तों काफ़ी सही दिया गया है इसके प्राइस को देखते हुए। अब ये सारी खूबी कमी आपको मिलती है दोस्तों Lava Blaze two five G के अंदर सिर्फ दस हज़ार में और ग्यारह हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको ख़रीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों इसके अंदर आपको जो खूबियाँ मिलती है प्राइस को देखते हुए वो काफ़ी बढ़िया ही मिल जाती हैं। जैसा आपको दोस्तों डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो क्वालिटी काफ़ी सही है, डिज़ाइन भी काफ़ी सही है, पंच होल कैमरे वाला, कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे हैं, रिफ्रेश रेट भी सही है, आप इसको खरीद सकते हैं दोस्तों बढ़िया डिस्प्ले के लिए। अगर आपको दोस्तों डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो वो भी काफ़ी प्रीमियम मिल जाता है। ग्लास डिज़ाइन है इसके अंदर जो आपको दूसरे फ़ोन्स में बिल्कुल ही कम देखने को मिलता है, तो आप बढ़िया डिज़ाइन के लिए इसको खरीद सकते हैं। परफॉर्मेंस अगर आपको बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ तो बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी इसके अंदर। और रैम और स्टोरेज भी प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही दी गई है, बैटरी भी अच्छी मिल जाती है, चार्जर भी सही है, कैमरे की परफॉर्मेंस भी बढ़िया मिल जाती है। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों आपको जो है फाइव जी phone मिल जाता है दस हज़ार के बजट में, तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। तो ओवरऑल देखा जाए तो सारे फीचर्स जो है क्वालिटी वाइज मुझे पर्सनली इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे। और सबसे बढ़िया चीज़ ये लगी प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है और दोस्तों परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है और फाइव जी का सपोर्ट है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी मिल जाता है, तो मेमोरी कार्ड लगाने का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, दो सिम भी एक साथ चला सकते हैं, तो वो चीज़ काफ़ी अच्छी है। तो मुझे पर्सनली ये काफ़ी अच्छा लगा। आपको ये कैसा लगा कैसे नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आपने है सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस पहुँचते रहें। वीडियो हेल्पफुल लगी तो शेयर जरूर करिएगा इसको अपने दोस्तों के साथ। इसके अलावा दोस्तों आपको इसका कंपेरिजन देखना है किसी और पसंद के साथ, अपने पसंद के phone के साथ, तो कमेंट जरूर करिएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।